नमस्कार बच्चों, स्मार्किट्स वर्ल में आपका स्वागत है आज हम सीखेंगे हिंदी वन माला का अक्षर भ और भ से शुरू होने वाली कुछ वस्तुओं के नाम तो चलिए शुरू करते हैं भ, भ से भालू, भालू मतलब बैर और भालू का रंग कैसा होता है? ब्राउन, भूरा और भालू कहां रहता है? भालू जंगल में रहता है इसलिए हम उसको जंगली जानवर बोलते हैं भालू, भ से भीड, भीड मतलब क्राउड और भीड में लोग एक दूसरी को जानते हैं या नहीं जानते हैं जब बहुत से लोग एक जगा एक साथ इकठे हो जाते हैं, उसको बोलते हैं भीड, भ, भ से भिंडी, भिंडी का रंग कैसा होता है, हरा, इसको हम इंगलिश में बोलते हैं, लेडी स्विंगर, ये एक सबजी है, आप में से किस-किस को भिंडी पसंद है, मुझे तो भिंडी भ, भ से भाई, बड़ा भैया और छोटा भाई, भाई मतलब ब्रादर, भ से भवन, भवन मतलब कोई बिल्डिंग जहाँ लोग रहते हैं, और जो बड़ी बिल्डिंग ओती है, जहाँ पे लोग रहते हैं, उसको बोलते हैं भवन, जैसे कि राश्टपती भवन, भ से भवन, भ से भारत, भारत हमारा देश है और जैसा कि आपको यहां दिखाए दे रहा है भारत का जंडा, ते रंगा, उसमें कितने रंग है? तीन रंग है, केसरिया सफेद और हरा, और बीच में है अशोक चक्र, भ, भ से भारत भ से भारी, भारी मतलब हेवी, जो चीज हेवी होती है, उसको हम हिंदी में बोलते हैं भारी भारी बैग, भारी बोटल, भ से भारी, भ, भ से भागना, भागना मतलब रन, रनिंग जैसे हमने द में सीखा था दोड़ना, उसी तरीके से भ से भागना भ से भैस, भैस मतलब बफिलो और बफिलो से हमें दूद मिलता है जिससे हम पनीर बनाते हैं, दही बनाते हैं, गी बनाते हैं और भैस का रंग कैसा है? हाँ भैस का रंग है काला और इसके दो बड़े बड़े सींग है भ से भैस भ से भुट्टा भुट्टा मतलब कौन आपको भुट्टा काना पसंद है हाँ भुट्टा हमें खाना चाहिए कुछ लोग इसको उबाल के खाते हैं कुछ लोग इसको आँच पे पका के खाते हैं और कुछ लोग इसको कच्चा ही खाते हैं आपको कैसे खाना पसंद है? भव से भुट्टा भव से बिखारी बिखारी मतलब बैगर ऐसा इंसान जिसके पास कुछ नहीं है और वो लोगों से मांगता है भव से भिखारी भव से भेडिया भेडिया मतलब वुल्फ और वुल्फ भी जंगल में पाय जाते हैं और वो जो छोटे-छोटे जानवर होते हैं उनको खाते हैं जैसे कि छोटे-छोटे खरगोश हैं या और कोई छोटे जानवर हैं उनको पकड़के खाते हैं और ये जंगल में रहते हैं इसलिए भेडिया एक जंगली जानवर है इस अन वाइल्ड एनिमल भह से भेडिया भह से भेड भेड मतलब शीप और शीप से हमें क्या मिलता है? हाँ, शीप से हमें मिलती है उन जिससे हम स्वेटर बनाते हैं और ये स्वेटर हमें सर्दियों में गरम रखती है और उनके कंबल बनते हैं स्वेटर बनती हैं और हाथों के दस्ताने बनाते हैं सर के लिए टोपी बनाते हैं सो भेड बहुत ही काम का जानवर है और इसकी उन मिलती है इसलिए लोग इसको पालते हैं और इसको फिर हम बोलते हैं पालतु जानवर भ से भेड़ तो आज हम सीख रहे हैं भ और उससे शुरू होने वाली कुछ वस्तों के नाम तो चलिए एक बार फिर से दहराते हैं और इस बार आप भी मेरे साथ बोलिए भ भ से भालू भ से भीड भ से भिंडी भ से भाई भ से भवन भ से भारत भ से भारी भ से भागना भ से भैंस भ से भुट्टा भ से भिखारी भ से भेड़िया और भ से भेड़ तो आज हमने क्या सिखा हमने सिखा भ और भ से शुरू होने वाली वस्तों के नाम आप इने दहराते रहिए और याद रखिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद अगली वीडियो में फिर मिलेंगे बाई बाई आप बाई रखिए अलगी का लाखिए लाद रखिए अलगी आप पनापके लादी वाली वाली वीडियो नापके लाद भीडियो दो आपके लाद क।ंब